सो ये व्हाट्सअप गाइस, आज की वीडियो में हम Solution देखने जा रहे हैं create a cosmetic anomaly detection model using visual inception AI का। तो पासवर्ड को कॉपी करना, अगेन कंसोल को जो है इनकॉग्निटो में ओपन कर लेना, यूजर नेम जो है आप लोगों के लिए लिखा आ जाएगा, नॉर्मली आपको एंटर प्रेस कर देना है, देन पासवर्ड को जो है यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है, एंटर दबा देना है। सीधे अब क्लाउड कंसोल ओपन होता है, मैं आपको वहाँ पे मिलता हूँ। सो मैं आ चुका हूँ अपने क्लाउड कंसोल पे। सीधे इधर आके आपको क्लाउड शेल को एक्टिवेट कर लेना है। साइज में इसकी इंक्रीज कर देता हूँ आप लोगों के लिए कुछ इस तरीके से। इसको जो है ओपन हो जाने दो कंप्लीटली। सो, मेरा क्लाउड कंसोल ओपन हो चुका है। अब डिस्क्रिप्शन में आपको एक गिटहब कोड की लिंक मिल रही होगी, उस कोड को एक्सेस कर लेना। हम इस लैब में उसी का यूज करने वाले हैं। सिंपली यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा पार्ट आपको कॉपी कर लेना है। ये मैंने कॉपी कर लिया है, इधर आ जाना है, पेस्ट करना है, एंटर दबाना है, इसको जो है ऑथोराइज कर देना और एग्जीक्यूट हो जाने देना। सो ये ओपन हो चुका है। आप सिंपली यहाँ पे एक लिंक होगी, उस पर क्लिक कर देना, तो एक नया टैब ओपन हो जाएगा आपका कुछ इस तरीके से। इसको ओपन हो जाने देना। अब आगे देखो लैब में क्या लिखा है। हमने लिंक पे क्लिक कर दिया, हमें डेटा सेट नेम पे क्लिक करना है जिसका नाम होगा कॉस्मेटिक, ठीक है। तो इधर आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है डेटा सेट का नाम ये होगा, तो हमें करना क्या है, इधर आ जाना है हमें, एंड डेटा सेट नेम जो है ये रहा, इस चीज़ को कॉपी कर लेना, बहुत देख के कॉपी करना, एंड इधर आना, इधर आके जो है इसको कंट्रोल ए कंट्रोल we करना, अब इस पर क्लिक करना, ठीक है, नीचे स्क्रॉल करना। यहाँ पे आपको तीन चीज़ें दे के रखी होगी, तीन चीज़ों में जब हमें क्या करना है, तो हमें जो है पॉलीगॉन को सिलेक्ट कर लेना है, पॉलीगॉन को सिलेक्ट कर लेंगे एंड then नीचे स्क्रॉल नहीं करना है, बस क्रिएट पे क्लिक कर दो। क्रिएट पे क्लिक कर दिया है ये हमने, और इसको जो है क्रिएट हो जाने देना। सो यार फाइनली डेटा सेट जो है वो क्रिएट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, तो ये हम देख लेते हैं, ठीक है। कम से कम दो से चार मिनट का टाइम लिया है, तो आपको वेट करना पड़ेगा। अब इधर आ जाओ, अभी देखो क्या बोला गया है। हमें बोला गया है कि जैसे ही डेटा सेट क्रिएट हो जाए आपको ब्राउज पे क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है आपको आपकी प्रोजेक्ट आईडी, देन सिलेक्ट करना है डेमो कॉस्मेटिक इमेज और देन क्लिक कंटिन्यू। ओके, तो इस पर क्लिक कर दो, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको आपके प्रोजेक्ट आईडी को सिलेक्ट कर लेना है एंड इसको ओपन कर लो एंड इस पर क्लिक कर दो और इसको सिलेक्ट पे क्लिक कर दो कुछ इस तरीके से, ठीक है। एंड देन क्लिक कंटिन्यू। बस इंपोर्ट इन प्रोग्रेस पे आ चुके हैं एंड इसको एक बार हो जाने दो। इसमें साफ साफ लिखा है कि कुछ टाइम लेगा। जब तक ये टाइम ले रहा है तब तक आप क्या करो, नॉर्मली बैक आ जाओ, नीचे स्क्रॉल करना स्टार्ट करो एंड नीचे आके चेक माई प्रोग्रेस पे आप क्लिक करना स्टार्ट कर सकते हो कि हमारा टास्क कंप्लीट हुआ है कि नहीं। सो हम चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक कर देते हैं एंड ये कंप्लीट हो गया है। नीचे स्क्रॉल करते हैं, चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करते हैं, ये भी कंप्लीट हो चुका है। अब इंपोर्ट हो रहा है हमारा डेटा, सो ये सब हमें स्किप कर देना है और ये वाला टास्क पे हमें अभी तो चेक माई प्रोग्रेस पे क्लिक करते हैं एंड ये भी कंप्लीट हो चुका है। नीचे स्क्रॉल करते हैं, और कोई है क्या टास्क? बस आपकी लैब यहीं पे खत्म हो जाती है, इसके अंदर और कुछ भी नहीं है। लैब बहुत ज़्यादा बड़ी दिखाई है लेकिन इतना नहीं है कुछ, आप देख सकते हो यहाँ पे भी क्रिएट बन रहा है वो, देन बन चुका है। ओके, सो ये लैब यहीं पे खत्म होती है। See you next video, till then take care, good bye.